नमस्कार आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में चलिए आज फिर से आपके समक्ष उपस्थित हूँ एक और सटी एक वशी करन का उपाय लेकर मंत्र लेकर जिनको करने के बाद आप उपने जीवन को आसान बना पाते हैं खास कर किसी को भी अपने वश में कर पाते हैं तो चलिए आज फिर से आपको एक उपाय बताती हूँ और बताती हूँ कि कैसे उस उपाय को करना है कैसे आप किसी को उस उपाय को करके अपने वर्ष में कर सकते हैं यदि आप उर लोगों की जोटी बातों में आ जाते हैं हमारे सच्चे और सरर प्रियोग करें आप उनकी बातों से भी निकल सकते हैं और साथ ही एक चीज आपको बता दू कि ऐसे ही किसी की बातों में नहीं आना चाहिए हमेशा जो भी करना चाहिए सोच विचार के करना चाहिए तो जो मैं आपको वर्षी करन के उपाय बताती हूँ बहुत ही सरर उपाय होते हैं आप इन उपायों को करें आपके सेवा में हमेशा हम ये उपाय लेकर उपस्थित रहते हैं ताकि आप अपने जीवन में वो सब चीजें हासिल कर पाएं जिनके लिए लोग अक्सत तरस्ते रह जाते हैं तो चलिए आपको बताती हूँ यह सरदार उपाय जिससे आप किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं चाहे वह आपके पडोसन हो चाहे वह आपकी प्रेमिका हो चाहे हो कोई अंचान महिला जिहां ऐसा उपाय है यह जिसको करके आप सभी को अपने वश में कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से तो चलिए आपको बताती हूँ कि किन किन सामगरियों की पड़ेगी आपको अविशक्ता इस वश करन के लिए आपको लेनी होगी लोंग जिहां जो कि आसानी से आपको रसोई घर में उपलब्ध हो सकती है और ये लोंग लेने के बाद आप जाकर बैठ जाएं अपने घर के एकांथ और किसी कोने में एकांथ जगह में बैठने के बाद आप उस इंसान को याद करें उसका ध्यान आपने मन में करें जिसको आप वश में करना चाहते हैं लोगों की बातों में कभी ना आए मैं आपको बता दू क्योंकि लोग जो है आपको कभी-कभी भटका भी देते हैं लेकिन यह जो मंत्र है यह 100% आपको सफ़लता हासिल करवाईगा आप इस उपाय को करेंगे इस मंत्र को करेंगे तो जिसको आप चाहेंगे उसे असानी से वश में कर पाएंगे तो मैं आपको बताती हूँ कैसे आप अपनी रूटी हुई प्रेमिका को मना सकते हैं कैसे उनको वश में कर सकते हैं आप इन लोगों को लेकर एकांत में जाकर पैट जाएं और यहां एकांत में बैटने के बाद मन ही मन उनका ध्यान करें जिनको आप वश में करना चाहते हैं और ध्यान रखें यह उपाय करते समय आपको कोई देख न ले और एकांत में जाकर पैटने के बाद सिद्ध के हुए मंत्र का आपको करना है जाब मंत्र आपको बता देती हूँ उसके बाद जिस हाथ में आपके लॉंग रखी हुई है उस हाथ में आपको फूप माननी है फूप मानने के बाद इन लोंगों को आपको जला देना है फिर देखिएगा व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा तो दोस्तों आपके जीवन में किसी भी तरह की समस्या हो लव मैरिज करना चाहते हो घ्रै कलेश से परेशान हो या फिर अपने प्रेमी या प्रेमी का कुब मनाना चाहते हो तो जो नमबर आपकी स्क्रीन पर दिखाय जा रहे हैं आप 24 घंटे में किसी भी समय इन नमबरों पर संपर्ग कर सकते हैं और जान सकते हैं कि कैसे वाशी करण आप किसी का कर सकते हैं और कौन से उपाए आपके लिए होंगे कारगर साबित और मुझे तीची आग्या जामाता लिए